Hello, greetings dear parents and students. This is Mahesh for Shiv Senior Secondary School Gatauli. Today we'll be continuing chapter number 2 for your subject English. कक्षा एक के इंग्लिश सब्जेक्ट का आपका टेक्स्ट बुक में चैप्टर नंबर टू है Ball on the Wall. तो इसको हम पढ़ते हैं, पेज नंबर एटीन देखेंगे। सबसे पहले new words. So new words में आप क्या सीखने वाले हैं आज? L A K E lake, L A K E lake, lake मतलब होता है झील। आपको फोटो दिया हुआ है यहाँ, तो इसका उच्चारण और इसका मीनिंग दोनों पता होने चाहिए आपको। एल ए के ई लेक यानी झील। एस ए सी के सैक, सैक का मतलब होता है बोरा। C A double L call, इसको काल नहीं पढ़ना है, ये है कॉल। कॉल का मतलब है आप फ़ोन से जो बात करते हैं उसको हम कहते हैं call. Then S A L E sale, sale मतलब कहाँ जब आ, कोई चीज़ें बेची जाती हैं तो उस पर डिस्काउंट लगता है तो उसको हम कहते हैं सेल लगी है। So that is a sale. Next is same, S A M E same, same मतलब एक जैसे, जैसे आप इस फोटो में देख रहे हैं दोनों बच्चे जो है एक जैसे दिख रहे हैं, S A M E same एक जैसे। So now reading the chapter page number nineteen पे देखिए ए सी के फैमिली वाले वर्ड्स, जिसके जिन वर्ड्स के अंत में ए सी के आता है, जैसे carry the pack, P A C K pack, तो बैक पैक जो ये पीछे टांगने वाला बैग होता है इसे हम बैक पैक कहते हैं। तो कैरी the pack, pack को कैरी करो। ऑन your back, आपकी पीठ के ऊपर। Put it on the rack, rack का मतलब होता है अलमीरा या जिस चीज़ में सामान रखा जा सके, ये रैक्स होते हैं। सो रैक के ऊपर इसे रख दीजिए। नेक्स्ट टू the sac, जो बोरा है उसके साइड में, नेक्स्ट टू the sac का मतलब इसके साइड में। तो पी ए सी के पैक, पैक आपके बैग के लिए यूज़ किया है वर्ड। बी ए सी के बैक, बैक मतलब पीठ। आर ए सी के रैक, रैक मतलब अलमीरा या ऐसा ढांचा जिसमें आप सामान रखते हैं। Next to the sack, S A C के सैक, सैक मतलब बोरा। अब प्रैक्टिस जोन वन में आपको मैच करना है। एस ए सी के सैक कहाँ है? यहाँ है, तो यहाँ ए लिख दीजिए। मैच करने का मतलब ऐसे लाइन नहीं लगाना है, यहाँ ए लिख देना है। आर ए सी के रैक, अब इस फोटो में अलमीरा कहाँ दिख रही है? यहाँ दिख रही है, तो यहाँ बी लिख दीजिए। सी है बैक, तो बैक कहाँ है? यहाँ, यहाँ सी लिख दीजिए। तो ये आपका प्रैक्टिस जोन वन हो जाएगा। पेज नंबर ट्वेंटी पे अब आपकी है ए I N family, तो जिसके अंत में, जिन वर्ड्स के अंत में ए I N आता है, जैसे where is our brain, B R A I N brain, so brain मतलब दिमाग, जो आपको फोटो यहाँ पे लिखा है। C H A I N chain, chain जो हम गले में पहनते हैं that is a chain, या मोटरसाइकिल में या साइकिल में भी चेन होती है तो that is also a chain. यह है chain, C H A I N. P A I N pain, pain का मतलब होता है दर्द, जैसे हम बच्चे को दिखाया है इसको पैर में चोट लग गई है तो वो रो रही है, that is pain, P A I N. Let us see the train, T R A I N train, तो हर एक वर्ड के एंड में क्या आ रहा है? A I N.
R A I N rain rain मतलब बारिश। अब इसी की प्रैक्टिस के लिए आपको बोला है ए I N के आगे आपको वर्ड्स लगा के लेटर्स लगा के वर्ड बनाना है। तो पी हमने जोड़ा तो बन गया pen P A I N pen. T R जोड़ा तो बन गया train T R A I N train. R जोड़ा तो बन गया R A I N rain. So ये आपको वर्ड्स हैं। नेक्स्ट है पेज नंबर ट्वेंटी वन पे देखिए, अब ए के ई फैमिली ए के ई फैमिली में क्या है? Let us bake B A K E bake a C A K E cake bake का मतलब क्या होता है? जो चीज़ें ब्रेड केक वगैरह हम जो बनाते हैं, उन्हें कुक करना नहीं कहते, उन्हें कहते हैं बेक करना। तो बेक अ केक एक केक बनाते हैं and eat it when we make a trip to the lake इसको तब खाएँगे जब एक तालाब हम तालाब पे एक झील पे हम ट्रिप के लिए जाएँगे। Biscuits too we will take और हम बिस्किट्स भी लेके जाएँगे। Take lake make cake bake B A K E bake C A K E cake M A K E make L A K E lake T A K E take. इसके बेसिस पे प्रैक्टिस जोन नंबर थ्री देखिए, आपका सर्कल करने हैं ए के ई फैमिली वाले वर्ड्स। तो ए के ई इसमें आ रहा है, नहीं आ रहा है, इसमें भी नहीं आ रहा है, इसमें भी नहीं आ रहा है, इसमें भी नहीं आ रहा है, इसमें आ रहा है तो इसको हम M A K E make इसको कर देंगे circle. C A K E cake इसको भी कर देंगे circle. We like I like to go to the lake L A K E lake इसको भी सर्कल कर देंगे। Let us B A K E bake इसको भी सर्कल कर देंगे। तो जिन जिन में ए के ई आया है वो हमने सर्कल कर दिए। नेक्स्ट पेज नंबर ट्वेंटी टू पे अब है ए एल ई वाली फैमिली ए एल ई वाले वर्ड्स जैसे W H A L E whale whale क्या होती है? एक टाइप की मछली होती है, पानी में मिलती है, बहुत बड़ी होती है। Then what is for sale S A L E A L E तो ए एल ई वाले वर्ड में आ गया सेल। सेल मतलब जो बिक्री के लिए क्या चीज़ है अवेलेबल, जो मैंने आपको पहले बताया था डिस्काउंट पे अवेलेबल होता है या रेडिली सेल करने बिक्री के लिए अवेलेबल है तो उसे सेल कहते हैं। I will tell you a tale T A L E tale tale का मतलब होता है कहानी। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाऊँगा या सुनाऊँगी। The food is stale S T A L E stale का मतलब होता है ख़राब हो जाना, सड़ जाना। तो जैसे यहाँ ब्रेड दिखा रखा है, ब्रेड देखे ना, ग्रीन और ब्लैक हो गया है, इस पर फंगस लग गया है तो खाना ख़राब हो गया है, स्टेल। अब इसके बेसिस पे आपको यहाँ पिक्चर में बनना है let us read a fairy tale हम एक परियों की कहानी पढ़ते हैं। The bread looks stale ये ब्रेड कैसा दिखाई दे रहा है? खराब, stale S T A L E तो इनके वर्ड के मीनिंग भी आपको याद करने हैं। वेल एक मछली होती है, सेल यानी कोई चीज़ जब बिक्री हो रही है किसी चीज़ की, खरीदने के लिए अवेलेबल है। T A L E tale कहानी, S T A L E stale खराब, सड़ा हुआ।
Let us go to the sale, S A L E sale. तो ये आपको फिल करना है। पेज नंबर 23 पे अब ए डबल एल वाली फैमिली के वर्ड्स हैं, ए डबल एल जिनके अंत में आएगा। जैसे यहाँ देखिए, Tina had a nice ball, Tina के पास एक बहुत अच्छी सी बॉल है, B A double L ball, बाल नहीं पढ़ेंगे इसे, इसे क्या पढ़ेंगे? Ball. That she got from the mall, M A double L, जो उसने मॉल से खरीदी थी। But she had a great fall, लेकिन वो एक बार क्या हुआ, गिर गई। While playing in the hall, जब वो हॉल में खेल रही थी। H A double L hall. Hall, fall, mall, ball, इनको बार बार बोलना है तो आप सही बोलना सीख जाओगे। अब प्रैक्टिस वन फाइव में क्या है, there are three words with an A L L sound in the given crossword, आपको उनको सर्कल करना है। जैसे कि H A double L hall, ये आपको ढूंढने हैं और इनको ऐसे ही सर्कल करना है जैसे मैंने किया अभी। F A double L fall, okay, और कुछ मिला आपको, B A double L ball. तो ये वर्ड्स थे, इन्हें हमने सर्कल कर दिया। So that was your page number 23। अब पेज नंबर 24 पे आगे बढ़ते हैं। इसमें है ए एम ई वाली फैमिली, जिसके अंत में ए एम ई आता है, जैसे N A M E name, G A M E game, S A M E same, G A M E game, F A M E fame. What is your name, तुम्हारा नाम क्या है। Let us play a game, हम एक गेम खेलते हैं। The one who wins the game, जो खेल जीतेगा, will get great fame, उसको बहुत प्रसिद्धि मिलेगी, यानी उसको सब पूछेंगे अच्छा जीता कौन था, वो जीता है तो वो विजेता बन जाएगा। नेम नाम, गेम खेल, सेम एक जैसे दिखने में, फेम मतलब प्रसिद्धि, यानी लोग जानेंगे उसको। तो name, game, same, game, fame. Write the three A M E family words. N A M E name एक हो गया, G A M E game, S A M E same, ये सब ए एम ई फैमिली वाले वर्ड्स हैं। ओके, ये आपको याद करने हैं, पढ़ना भी सीखना है इनको। Next is A S H family, R A S H, A S H आता है अब इनके सबके एंड में। R S H rash, rash का मतलब क्या है, घमौरी हो जाना। ओके, जो स्किन पे घमौरी हो जाती है, that is rash. C A S H cash, cash का मतलब पैसे, नकद पैसे। S P L A S H splash, इसको क्या पढ़ेंगे, स्प्लैश। स्प्लैश का मतलब क्या है, जब पानी में आप हाथ या पाँव मारते हो तो उससे जो आ, पानी छपकता है, बाहर निकलता है, तो उसे कहते हैं स्प्लैश। आई लैश, आई लैश का मतलब क्या होता है, आपकी पलक। एंड मैश, मैश का मतलब होता है फोड़ना, जैसे आलू, उबले हुए आलू को फोड़ते हैं तो उसको क्या कहते हैं हम, पोटैटो मैश करना, तो mash, mash, eye lash, rash, cash, splash. इसके बेसिस पे प्रैक्टिस जोन सेवन है, आपको ए एस एच वर्ड जो यहाँ यूज़ हुआ है वो पिक करना है। तो पहला कौन सा यूज़ हुआ है, स्प्लैश, फिर डैश, उसके बाद रैश, उसके बाद trash. तो ये आपको पिक करने हैं और यहाँ लिखने हैं। Splash S P L A S H, D A S H dash, R A S H rash, T R A S H trash. तो इसके साथ आपका चैप्टर नंबर 2 कंप्लीट हो जाता है। ये सारे वर्ड्स आपको बोलने सीखने हैं और इनको लिखना भी है नोटबुक में अलग से। बुक में जो ये आपकी प्रैक्टिस है ये है, उसके अलावा इन सारे वर्ड्स को आपको नोटबुक में लिखना है और याद करना है। Okay, take care, study well.